Hello friends, my name is Dr Rajeev and you are watching my YouTube channel Medical Nerd. दोस्तों, अब तक हमने कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के वेरियस टॉपिक्स जैसे कि cardiac cycle, cardiac action potential, pacemaker action potential के बारे में पढ़ा। इन्हीं सब टॉपिक से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है ECG, जिसको हम electrocardiogram भी बोलते हैं। आइए जानते हैं ECG के बारे में। So let's start the play without any delay. तो electrocardiogram होता क्या है? Electrocardiogram जो है वो एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है और ये रिकॉर्ड है किसका, electrical activity of the heart. जैसे कि हमें पता है कि हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट होता है, रिलैक्स होता है, तो उससे कुछ सिग्नल जनरेट होते हैं। उन सिग्नल्स को कौन पकड़ता है? Electrodes, जो कि अटैच होती हैं आउटर बॉडी सरफेस से, ठीक है। और वो रिकॉर्ड होता है एक डिवाइस से जो कि एक्सटर्नल टू द बॉडी लगी होती है। देखिए हम यहाँ एक पिक्चर में देख सकते हैं, ये सिनेरियो आप देख रहे हैं कि एक पेशेंट है, ठीक है। अब पेशेंट क्या है, ये यहाँ पे लेटे हुए हैं, ठीक है। Electrodes जो हैं वो इसको क्या कर रही हैं, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को पिक कर रही हैं और वो एक सिग्नल के रूप में कहाँ जा रही है, इस डिवाइस में जा रही है। और इस डिवाइस से क्या हो रहा है, डाटा जनरेट होता है in the form of what, in the form of graphical representation. मतलब ग्राफ के रूप में हमें कुछ डायग्राम्स मिलती हैं, जैसे कि ECG की आपने देखी होंगी, आपको पता है कि ECG कैसा दिखता है। जैसे कि आपको ऐसे दिखेगा, कुछ वेव्स आपको दिखती हैं, तो ऐसे इस तरह का आपको डाटा मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको पता है कि पी क्यू आर एस इस तरह से डिफरेंट वेव्स जो हैं वो यहाँ पे हमें एक ग्राफ के रूप में दिखती हैं। तो इसी को हम ECG बोलते हैं, जिसको हम आगे अपने हिसाब से इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। Second one is the it is the gold standard for diagnosis of cardiac arrhythmias. Cardiac arrhythmias का मतलब है क्या है? कार्डियक अरिथमियाज का मतलब कि हार्ट रेट का आगे हो जाना, पीछे हो जाना या हार्ट रेट का इरेगुलर हो जाना। तो इस तरह से कार्डियक अरिथमियाज होते हैं जो कि डिफरेंट रूप में हमें ECG में दिखते हैं, उन्हीं को हम क्या करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं। फिर हम इस्केमिक हार्ट डिसीज का पता लगा सकते हैं। इस्कीमिया का अर्थ होता है हार्ट को कुछ देर के लिए क्या होता है कि ब्लड सप्लाई नहीं मिलती है, और उस दौरान भी कुछ चेंजेस जो हैं वो हमें कहाँ दिखाई देती हैं, इस ग्राफ में हमें दिखाई देती है। तो हम पता लगा सकते हैं कि ये इस्कीमिक हार्ट डिसीज है या नहीं है। तीसरा हमें पता चलता है कि इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंसेस के बारे में भी हमें कुछ आइडिया हो जाता है इस ग्राफ के रूप में ही, ठीक है। तो ये जो डिवाइस है इसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो डिवाइस है एक हाईली सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर होता है जो कि पिक करता है electrical differences between the two points और उसको रिप्रेजेंट करता है in the form of graph. ठीक है, तो ये ECG का आपको एक जनरल सा आइडिया हो गया कि ये डिवाइस होती है, इसमें क्या-क्या चीज़ें लगी होती हैं और ये कैसे प्रेजेंट होता है। जान लेते हैं डीपोलराइजेशन के बारे में। डीपोलराइजेशन मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था। डीपोलराइजेशन होता है कि इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है किसके अंदर, कार्डियक मसल फाइबर्स और कार्डियक सेल्स के अंदर, जब वो क्या कर रही होती हैं, वर्क कर रही होती हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, डीपोलराइजेशन। ठीक है, और it starts at the atrium, ये एट्रियम से स्टार्ट होती है और आगे हार्ट की तरफ स्प्रेड करती है, कहाँ तक, अपेक्स ऑफ the heart तक। अब आपको डीपोलराइजेशन का पता चल गया कि ये कुछ नहीं है, ये वो एक्टिविटी है जब हार्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। ठीक है, अब रिपोलराइजेशन क्या है कि after complete excitation of the heart muscle जो है वो रिलैक्स करती हैं, इसी को हम रिपोलराइजेशन बोल सकते हैं। ठीक है, तो डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन आपको पता चल गया कि एक वर्किंग कंडीशन में होती है, एक रिलैक्सिंग कंडीशन में होती है, और ये कहाँ पे दिखती है, ECG में एक ग्राफिकल फॉर्म में हमें दिखाई देती है। ठीक है, तो कार्डियक कंडक्शन सिस्टम ये आपको पता है कि एसए नोड से क्या होता है, जनरेट होता है इंपल्स। ठीक है, वो फिर एवी नोड में जाता है, आगे डाउन द लाइन कहाँ कहाँ जाएगा, वो परकंजी फाइबर तक जाएगा। ठीक है, ये बंडल ऑफ हिज भी आपको देख रहे हैं, right right branch left branch. ठीक है, तो यहाँ पे ये जाता है और एंड कहाँ करता है, ये टर्मिनल ब्रांचिंग जो है परकिंजी फाइबर में होती है। और कैसे होती है इसकी डिपोलराइजेशन, नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से ये जो है क्या होती है, डीपोलराइजेशन होती है, और ये कॉन्ट्रैक्ट इस तरह से करता है। और इम्पल्स जो है वो एसए नोड से शुरू होता है, एबी नोड में जाता है, फिर बंडल ऑफ हिज हैं, फिर टर्मिनल पार्ट्स हैं परकंजी फाइबर्स। तो हमें ये एक आइडिया हो गया कि कार्डियक कंडक्शन सिस्टम किस तरह से ये जो इसका ट्री है ये फैला हुआ है और इसकी अंतिम ब्रांचें जो हैं परकंजी फाइबर्स हैं, जो अल्टीमेटली कहाँ पे एंड कर रही हैं, वेंट्रिकल्स में, और वेंट्रिकल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और नीचे से ऊपर की तरफ जो है वो सिग्नल जाता है। जान लेते हैं लीड के बारे में। लीड क्या है? लीड को मैं आपको बता दूं कि ये बेसिकली कोई वायर नहीं होती है, ये एक आउटकम होती है किसकी, सर्किट की। LEADS क्या है? Basically they are the collecting points of myocardial electrical activity. तो मायोकार्डियल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो होगी, ठीक है, तो उसको कलेक्ट करेंगे कुछ पॉइंट्स जो कि इसमें होंगे, वो रिप्रेजेंट ECG में रिप्रेजेंट होते हैं, उसको हम लीड बोलते हैं। ठीक है, it is a graphical description of electrical activity of the heart. तो ये ग्राफिकल डिस्क्रिप्शन है electrical activity of the heart. ठीक है, इलेक्ट्रोड लीड से डिफरेंट होता है, ये एक कंडक्टिव पैड होता है जिससे कुछ तारें लगी होती है, जैसे कि आपने पिछले पिक्चर में देखा, और वो क्या करती हैं, वो वो तारे क्या है, सिग्नल को वहाँ से लेती हैं और आगे की तरफ भेजती हैं, जहाँ पे वो फाइनली डाटा जो है वो प्रोसेस होता है और हमें ग्राफ मिलता है, ठीक है। तो आगे क्या है कि electrodes जो हैं वो रिस्ट पे ही क्यों लगाते हैं? देखिए रिस्ट में जो मसल मास है वो कम होता है। अब जितनी कम मसल रहेगी उतनी इलेक्ट्रिकल इंटरफेरेंस कम रहेगी ना, इसलिए हम रिस्ट पे जो है वो क्लैंप्स लगाते हैं। क्लैंप्स क्या हैं? वो electrodes ही हैं जो आगे कनेक्ट होती हैं किससे? डिवाइस से, ठीक है। और डिवाइस जो है वो अल्टीमेटली क्या करेगी, ग्राफ डाटा जो है वो उसको प्रोसेस करके ग्राफ के रूप में हमें दिखाती है। तो LEADS की कितनी टाइप रहेंगी? देखिए LEADS की दो ही टाइप होती है, बाइपोलर होती है और यूनिपोलर होती है। बाइपोलर LEADS जो है वो ये आपके सामने इथोवन ट्रायंगल दिख रही होगी, ठीक है। तो इसमें लीड वन होती है। ये लीड वन आपको कहाँ दिखेगी? ये आपको दिखेगी ECG में, ठीक है। It measures electrical potential between right arm and left arm, ठीक है। जो राइट आर्म और लेफ्ट आर्म के बीच में मेजर करेगी इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को लीड वन होगी। इस तरह से जो between the right arm and left arm करेगी वो लीड टू होगी। लीड थ्री जो है वो क्या करेगी, between the left arm and the left leg, ठीक है। तो ये one, this is the two and this one is the three, ठीक है। तो ये नेगेटिव इसलिए बोला है क्योंकि नेगेटिव टू पॉजिटिव डायरेक्शन ऐसे रहेगी, negative to positive, negative to positive, ठीक है। So this one is clear for you. अब unipolar limb LEADS कौन कौन सी होती है? तीन होती है, A B R, A B L और ए बी एफ, ठीक है। तो ए बी आर क्या करता है कि record the changes of potential of heart facing toward the right shoulder. तो ये एक कैमरे के रूप में हम मान सकते हैं इसको कि ये कहाँ से हार्ट को एक्टिविटी को देख रही है, ये देखिए राइट साइड से देख रही है। और लेफ्ट ए बी एल जो है, ठीक है, ऑगमेंटेड वोल्टेज ए बी, ठीक है, of the left shoulder, A B R augmented voltage of the right shoulder वहां से देख रही है, ठीक है। और ए बी एफ क्या है, फ्रॉम द फुट, ठीक है। अब नीचे से ये क्या कर रही है, इसको देख रही है हार्ट को, ठीक है। तो हार्ट की एक इमेज दिखाती है ये इंफीरियर पार्ट से। तो आपको ये क्लियर हो गया कि क्या है A B R, A B L, A B F, ठीक है। ये यूनिपोलर हैं क्योंकि यहाँ पे हमारे पास माइनस और प्लस दो तरह से नहीं थे पॉइंट्स, ठीक है। ये एक ही तरह के पॉइंट थे और ये ऊपर से, ठीक है, राइट से, लेफ्ट से और नीचे से जो है वो हार्ट को देखती हैं और ग्राफिकल डाटा हमें दिखाती हैं, ठीक है। उसके बाद आती हैं चेस्ट LEADS, ठीक। चेस्ट LEADS जो होती हैं वो टोटली सिक्स हैं, ठीक है। इनकी पोजीशन तो आपको दिख रही होगा, जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है, बी टू जो है वो भी फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है, लेकिन बी वन जो है वो कहाँ पे है, टू द राइट स्टर्नल बॉर्डर, ठीक है, and it is to the left of the sternal border, ठीक है। बी फोर जो है वो कहाँ होती है, मिड क्लेविकुलर लाइन, ये मिड क्लेविकुलर लाइन है, ठीक है। यहाँ पे कौन से फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में हमें ये जो है वो लीड लगानी होती है, ठीक है। और फिर क्या है, बी फाइव कहाँ है, ये इसके समानांतर हमने लगानी है, ठीक है, लेकिन ये होगी एंटीरियर एक्सिलरी लाइन में। और बी सिक्स कहाँ है, ये मिड एक्सिलरी लाइन में, और ये तीनों जो हैं वो एक ही प्लेन में होंगी, ठीक है, मतलब ये क्या होंगी, एक ही लेवल पे होंगी, ठीक है। तो इस तरह से ये था कि आपने ये चेस्ट लीड्स कहाँ कहाँ पे और कैसे लगानी है। बेसिकली ये electrodes हैं, ठीक है। लीड जो क्या होगा, जो आउटकम होगी सर्किट की, ठीक है। तो ये हमें कहाँ मिलेगी, ECG पेपर में अल्टीमेटली दिखाई देगी। अब लीड रिप्रेजेंटेशन क्या है, जैसे कि हम जब ग्राफ देखेंगे उसमें B one, B two, B three, four करके ऐसे लिखा होता है, वो किसको दिखाता है, वो एंटीरियर सरफेस ऑफ हार्ट को दिखाता है, ठीक है। One, A B L, B five और बी सिक्स जो है वो left lateral side of the heart दिखाएगा। Lead two, lead three, A B F जो है वो इंफीरियर साइड ऑफ हार्ट को दिखाएगा। मतलब ये चेंजेस होंगी, अगर इनमें चेंजेस हो रही हैं मतलब इंफीरियर साइड में चेंजेस हो रही हैं। और ए बी आर और बी वन कहाँ दिखाएगा, राइट एट्रियम की तरफ इशारा करता है कि वहाँ पे अगर कोई चेंजेस हो रही हैं, ठीक है। देखिए इस तरह से ये वेव्स हमें दिखाई देंगी ECG पेपर में। देखिए ये कौन सा है हमारे पास, ए बी एल है, ठीक है। ये लीड वन है, ये इस तरह से दिखाई देती है, लीड टू ऐसे दिखाई देती है, लीड थ्री ऐसे दिखाई देती है। ए बी आर क्या है, ठीक है, तो ए बी आर क्या था, नेगेटिव था ना, तो नेगेटिव से करंट जो था कहाँ जा रहा था, पॉजिटिव की तरफ, मतलब जो करंट है वो वहाँ से दूर जा रहा है, ठीक है। इसलिए ये जो है कैसे दिखाई देती है हमें, नेगेटिव दिखाई देती है। देखिए ये नीचे की तरफ डाउनवर्ड्स इसकी, ये देखिए इस तरह से ये लीड दिखाई दे रही है, क्योंकि depolarization is going away from the right side towards the left side. So this देखिए पी वेव क्या, एस ए नोड से इंपल्स जनरेट हुई और फिर उसके बाद कहाँ गई, एट्रियम में, और एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। तो वो हो गई एट्रियल डीपोलराइजेशन। वैसे क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बनता है, ठीक है, वो क्यों बनता है, क्योंकि एक्टिवेशन ऑफ वेंट्रिकल्स होगी तो हमारे पास क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। और जब वो रिपोलराइजेशन होगी, ठीक है, डीपोलराइजेशन हो रही थी अंदर से बाहर की तरफ और रिपोलराइजेशन होगी बाहर से अंदर की तरफ, इसलिए टी वेव भी हमें क्या दिखाई देगी, पॉजिटिव दिखाई देती है, क्योंकि बाहर से फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड होती है, ठीक है। तो ये बेसिक आइडिया आपको पता।